Good morning everyone and welcome to session number two for FM revision short for September exam. Uh, Working capital आज हम टारगेट कर रहे हैं। Working Capital में क्या करेंगे, सबसे पहले तो ये देखेंगे कि Working Capital में टॉपिक्स कितने हैं और उन टॉपिक्स को कवर करते हुए चलेंगे एक एक करके। सो Working Capital अपने आप में छोटा टॉपिक है और अगर मैं इसकी पर्टिकुलर कवरेज की बात करूँ या मार्क्स की बात करूँ तो approximately this comes to 15 marks के आसपास का शॉर्ट शॉर्ट आपको इसमें से मिलता ही मिलता है। मिनिमम 15 है, it can go up to 25 marks also. अगर मैं बात करूँ कौन से कौन से इसमें टॉपिक्स आते हैं, बहुत ज्यादा टॉपिक्स नहीं है इसमें करने को। कुछ थ्योरी कॉन्सेप्ट्स आएँगे, कुछ थ्योरी कॉन्सेप्ट्स आएँगे। Working Capital ratios use करके हम Working Capital की रिक्वायरमेंट कैलकुलेट करेंगे। एक ईओक्यू का कॉन्सेप्ट इसमें होता है। अर्ली सेटलमेंट डिस्काउंट ये है जिसके ऊपर सेक्शन सी का क्वेश्चन बनता है। Then comes the concept of factoring और लास्ट आता है कैश बजट बनाना। कैश बजट बहुत ज्यादा आता नहीं है, पर फिर भी अगर आता है तो ये कम से कम सात आठ नंबर का तो आता ही आता है। एक एक करके थ्योरी कॉन्सेप्ट्स पहले लेते हैं जो सबसे ज्यादा सेक्शन ए के क्वेश्चंस में आती है या फिर सेक्शन सी के क्वेश्चन में एक सब पार्ट बन के आती है। इंपॉर्टेंट टॉपिक्स ही मैंने यहाँ पे उठाए हैं, सारा का सारा थ्योरी इसमें नहीं उठाई है। ये वो टॉपिक्स हैं जो आपको मस्ट आने चाहिए, जैसे कि approaches to Working Capital management. दो अप्रोचेस का बार बार नाम लिया जाएगा, अग्रेसिव अप्रोच और कंजर्वेटिव अप्रोच। इसको फटाफट से रिवाइज कराती हूँ, सुन लो। अग्रेसिव अप्रोच होती है जहाँ पे बहुत ओवर कॉन्फिडेंस में रहता है एक कंपनी का मैनेजमेंट। वो क्या करते हैं, वो इतने रिस्क टेकर्स होते हैं कि वो Working Capital को बिल्कुल लाइन पे ही रखते हैं कि कल को अगर ज्यादा की जरूरत पड़ी ले आएँगे कहीं से भी, हम जुगाड़ू हैं, मैनेज कर लेंगे। वो इस अप्रोच से चलते हैं। जबकि कंजर्वेटिव अप्रोच वाला बहुत ज्यादा Working Capital में पैसा ब्लॉक करके रखता है, पता नहीं कब क्या जरूरत पड़ जाए। वो इस अप्रोच से डर के मारे अपने खूब सारे स्टॉक्स मेंटेन करता है, इमरजेंसी स्टॉक, बफर स्टॉक, इसका बहुत ज्यादा होता है। अगर अग्रेसिव अप्रोच वाले की बात करें, इसका कैप-, Working Capital में पैसा कम लगता है, जबकि कंजर्वेटिव अप्रोच वाला Working Capital में पैसा ज्यादा अटकाता है। अगर मैं बोलूं कि इन दोनों अप्रोचेस में से कौन सी वाली अप्रोच पे फाइनेंसिंग कॉस्ट ज्यादा आएगी Working Capital की, तो कौन सा जवाब दोगे?
कंजर्वेटिव।
कंजर्वेटिव में, क्योंकि आप Working Capital ज्यादा इन्वेस्ट करके रखोगे, इस पे फिर फाइनेंसिंग कॉस्ट भी ज्यादा आएगी, यानी कि कंजर्वेटिव अप्रोच रखने वाले महँगा ऑप्शन चूज करते हैं। बट ठीक है, ये तुम्हें कॉन्सेप्चुअली याद होना चाहिए। दूसरा कॉन्सेप्ट होता है ओवर कैपिटलाइज्ड फर्म और ओवर ट्रेडिंग फर्म। ये फेवरेट क्वेश्चंस हैं कुछ एग्जामिनर के। ओवर कैपिटलाइज्ड फर्म क्या होती है? जिसमें ज्यादा कैपिटल लगी हुई हो। ज्यादा कैपिटल लगी हुई हो मतलब ज्यादा पैसा लगा हुआ हो, ज्यादा पैसा लगा हुआ हो मतलब इन्वेंट्री भी ज्यादा इन्वेस्ट कर रखी है, रिसीवेबल्स में भी पैसा ज्यादा फंसा हुआ है, यानी इन्होंने इतना पैसा अटका रखा है जिसकी वजह से ये ओवर कैपिटलाइज्ड कहलाते हैं।
मतलब कि पैसा लगा ज्यादा होने का मतलब करंट एसेट्स के ऊपर पैसा ज्यादा लगना, करंट लाइबिलिटीज पे पैसा कम लगना। मतलब आपके पेबल्स तो कम होंगे, आपके रिसीवेबल ज्यादा होंगे, यानी पैसा फंसा ज्यादा होगा। इन्वेंट्री पे भी पैसा आप ज्यादा ब्लॉक करके बैठे रहोगे, जबकि पेबल्स आपको ज्यादा अमाउंट नहीं दे पा रहे हैं। This is over capitalisation of a firm. Over capitalised firm भी बहुत ज्यादा कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट या कॉस्ट ऑफ फाइनेंसिंग बियर करती है। इसका बिल्कुल उल्टा होता है ओवर ट्रेडिंग फर्म। ये अपनी हैसियत से ज्यादा ट्रेडिंग करती है, मतलब इसके खुद के पास पैसे नहीं होते, ये पैसे ले लेके ट्रेडिंग करती है, यानी इसके पेबल्स बहुत ज्यादा होते हैं, शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स इसकी बहुत ज्यादा होती है। That is a over trading firm. खुद के पास तो पैसा है नहीं लगाने को, तो कहाँ इन्वेंट्री में लगाओगे, कहाँ रिसीवेबल्स में लगाओगे। तो पहले तो ये शॉर्ट टर्म लाइबिलिटी क्रिएट करते हैं, पेबल्स क्रिएट करते हैं, ओवरड्राफ्ट ढेर सारा उठा लेते हैं, शॉर्ट टर्म लोन्स उठा लेते हैं और फिर अपने बिजनेस को चलाते रहते हैं। ये ओवर एम्बिशियस बिजनेस होता है जिसके खुद के पास कुछ नहीं है पर लगा लगा के कर रहे हैं हम काम। That is over trading. ठीक है, ओवर ट्रेडिंग फर्म बहुत जल्दी इंसॉल्वेंसी के खतरे में पड़ी होती है, इस पॉइंट का ध्यान रखना। तीसरा इसमें जो टॉपिक आता है that is cash management model. दो बड़े अजीब अजीब से मॉडल होते हैं और इनके ऊपर थ्योरी का क्वेश्चन बनता है। एक है बॉमोल कैश मैनेजमेंट मॉडल, दूसरा है मिलर और कैश मैनेजमेंट मॉडल। इन दोनों में फॉर्मूला एप्लीकेशन भी है, लेकिन इन पे फॉर्मूला एप्लीकेशन के क्वेश्चंस कम आते हैं और इनका एक्सप्लेनेशन और कॉन्सेप्ट ज्यादा आता है। तो सबसे पहली चीज तो जब आप कॉन्सेप्ट की बात करोगे या समझाओगे तो ये फॉर्मूलाज का रेफरेंस जरूर देना, not that कि फॉर्मूले तुम्हें बताने हैं, लेकिन इन टर्मिनोलॉजीज का यूज करना है। यानी कि आपके पास एक रिटर्न पॉइंट नाम की चीज होनी चाहिए, यहाँ पे ट्रांजैक्शन कॉस्ट नाम की चीज होनी चाहिए। बॉमोल का कैश मैनेजमेंट मॉडल में holding cost of holding cash होना चाहिए। यानी कि जब हम इनकी थ्योरी लिखें तो ये जो टर्मिनोलॉजीज हैं ये भी इंश्योर करें कि हम यूज कर रहे हैं। अब अगर आप ये बॉमोल का कैश मैनेजमेंट मॉडल देखोगे, बिल्कुल ईओक्यू की तरह है। ये मॉडल कहता क्या है, कैश होल्ड करने की एक ऑप्टिमम क्वांटिटी होती है, क्योंकि कैश के साथ कुछ उसकी ट्रांजैक्शन कॉस्ट जुड़ी हुई होती है, कैश को होल्ड करने की कुछ कॉस्ट भी होती है, और पूरे साल भर में हमें कैश की एक फिक्स्ड रिक्वायरमेंट तो होती होती है। यानी कैश हमें कितना होल्ड करना चाहिए, ये मॉडल बताता है एक optimum amount of cash which every business should hold, जो उसके लिए बेस्ट बेनिफिशियल होता है। जबकि ये जो मिलर और कैश मैनेजमेंट मॉडल है ये कुछ अलग तरीके से देखता है।
ये एक रिटर्न पॉइंट बनाता है और बोलता है कि बिजनेस है ना हमेशा इस रिटर्न पॉइंट के आसपास ही घूमता रहेगा। जैसे रिटर्न पॉइंट से नीचे कैश आ जाएगा तो ये क्या करेगा, अपनी जो शॉर्ट टर्म सिक्योरिटीज है उनको बेच के अपनी कैश रिक्वायरमेंट को फुलफिल करेगा। अगर तुम्हें ध्यान आ रहा हो, इसका कुछ इस तरह का ग्राफ हुआ करता था, ये इसका पॉइंट हुआ करता था रिटर्न पॉइंट। मतलब कि अगर कैश एग्जिस्टिंग यहाँ है रिटर्न पॉइंट से ऊपर, यानी कि इतना कैश सरप्लस है, ये सरप्लस कैश का क्या करेंगे, मार्केट में शॉर्ट टर्म सिक्योरिटीज में इन्वेस्ट कर देंगे। लेकिन कैश यूज होते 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 ओवर पीरियड ऑफ टाइम नीचे आ गया। ये जो डेफिशिएंसी आई, ये डेफिशिएंसी अब कैसे मीट करेगा बिजनेस, ये जो मार्केटेबल सिक्योरिटीज थी इनको बेच के पैसा ले आएगा। ये पैसा लाके वापस से इनकी कैश रिक्वायरमेंट फुलफिल हो जाएगी। फिर से जो भी सरप्लस पैसा आएगा बिजनेस इसको इन्वेस्ट कर देगा। यानी एक ये जो रिटर्न पॉइंट है इसको एवरेज आउट हर बिजनेस रखता है कि मेरा ना इसके आसपास चलना चाहिए मूवमेंट कैश का, और एक लिमिट ऐसी लगता है कि बेयर मिनिमम इतना तो होना ही चाहिए, इससे नीचे कैश कभी नहीं जाना चाहिए, डेंजर पॉइंट। तो ये डेंजर पॉइंट का रेफरेंस, आपका रिटर्न पॉइंट का रेफरेंस, ये सारे के सारे रेफरेंसेस आपको इसमें देने होंगे। ये जो फॉर्मूलाज हैं ये आपको एग्जाम में दिए होते हैं, तो इनको मगअप करने की जरूरत नहीं है। वेरिएंस क्या होता है ये आपको ध्यान रखने की जरूरत है। स्टैंडर्ड डेविएशन आपको दिया होगा, standard deviation of cash flows का square is variance of cash flows. ठीक है, ये सारी की सारी चीजें ये फॉर्मूला वाली ये आपको एग्जाम में दी होती है। आपको इसका एप्लीकेशन अच्छे से आना चाहिए। इस पे अगर क्वेश्चन आता है तो दो नंबर का ही आता है, लेकिन इसमें से थ्योरी आने के चांसेस बहुत ज्यादा होते हैं। यानी एक्सप्लेन करना मिलर और कैश मैनेजमेंट मॉडल और Baumol cash management model. Rather I will suggest कि अगर कभी भी बिजनेस ये बोले कि कैश को बिजनेस कैसे मैनेज करेगा, इन दोनों मॉडल्स का रेफरेंस जरूर देना। बजट बना के तो करता ही करता है, इन दोनों ऑप्शन से भी कैश मैनेजमेंट कर सकता है बिजनेस। इन दोनों में किसी को कोई दिक्कत है बताओ?
No ma'am.
ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब आते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज पे, फंडिंग अप्रोचेस पे। रिसेंटली पिछले साल डेढ़ साल से ये फंडिंग अप्रोचेस के ऊपर क्वेश्चंस बहुत आ रहे हैं। ये किस तरह के क्वेश्चंस हैं? हम एक अग्रेसिव और कंजर्वेटिव अप्रोच की बात कर रहे थे, वो बिजनेस की अप्रोच होती है। ये फंडिंग अप्रोचेस हैं, यानी कि हम Working Capital को फंड कैसे करें। वो बात कर रहे थे कि Working Capital में इन्वेस्टमेंट कितना रखें, ये कह रहे हैं कि कितना रखना है, कहाँ से रखना है, हम इसकी बात कर रहे हैं। वो Working Capital इन्वेस्टमेंट था, ये Working Capital फंडिंग है। तो फंडिंग की अप्रोचेस क्या होती हैं? तीन अप्रोचेस होती हैं, अग्रेसिव, कंजर्वेटिव और मैचिंग। सिंपल मैचिंग की अगर मैं बात करूँ, Working Capital में जितना खर्चा है उसी टाइम के बराबर फाइनेंसिंग ले लो, that is matching.
मैं कहां से फाइनेंस करूं? कहीं से भी करो, लेकिन एग्जैक्ट मैच कर लो। मतलब मुझे Working Capital नेक्स्ट छह महीने के प्रोजेक्ट के लिए चाहिए, छह महीने का ही फाइनेंस उठाओ, that is matching. सीधा ड्यूरेशन को मैच करना with the requirement of Working Capital. एक होती है कंजर्वेटिव, ये भी डरी हुई फाइनेंसिंग होती है। अब इस फाइनेंसिंग में एक जनरल रूल का ध्यान रखना, अच्छा ये होता है कि आपकी जो फिक्स्ड Working Capital होती है, यानी ये पैसा ऐसा है जो हमेशा बिजनेस में रहेगा ही रहेगा, this is fixed Working Capital. इसको तो long term sources of finance से फाइनेंस कराओ, यानी इक्विटी से फाइनेंस करा लो, लॉन्ग टर्म डेट से करा लो। लेकिन जो फ्लक्चुएटिंग Working Capital है इसको फाइनेंस कराओ short term sources of finance से। अब इन दोनों के हिसाब से अग्रेसिव और कंजर्वेटिव अप्रोच बनती है। क्या बनेगी? कंजर्वेटिव अप्रोच तो ये हुई, आपके जो करंट एसेट्स हैं वो आप लॉन्ग टर्म फाइनेंस से ही फाइनेंस कराते हैं, इवन if वो फ्लक्चुएटिंग हो। जबकि मैंने अभी ग्राउंड रूल क्या बोला था, जो फ्लक्चुएटिंग Working Capital है उसको शॉर्ट टर्म फाइनेंस से फाइनेंस कराओ, लेकिन कंजर्वेटिव वाला बंदा उसको भी लॉन्ग टर्म से कराता है, क्योंकि उसके मन में डर होता है कि यार इतना तो मुझे पैसा चाहिए ही चाहिए, मैं क्यों शॉर्ट टर्म फाइनेंस लेके ज्यादा महंगा ऑप्शन ऑप्ट करूं, लॉन्ग टर्म फाइनेंस ले लेता हूं, कुछ तो पैसा बचेगा। तो ये कंजर्वेटिव बंदा होता है। Even fluctuating Working Capital requirements को ये किससे फुलफिल करने की कोशिश करता है? लॉन्ग टर्म फाइनेंस से। जबकि जो अग्रेसिव बंदा होता है ये परमानेंट Working Capital को भी शॉर्ट टर्म फाइनेंस से फाइनेंस करने की कोशिश करता है, यानी इसको लिटरली इस बात की परवाह नहीं होती है कि हमारी कॉस्ट कितनी आ रही है, ठीक है, इसको इसकी रत्ती भर चिंता नहीं होती है। तो सिंपल रूल, अगर आप शॉर्ट टर्म फाइनेंस यूज करें तो अपनी टेम्पररी Working Capital को फाइनेंस करने के लिए यूज करें। अगर आप लॉन्ग टर्म फाइनेंस यूज करना चाह रहे हैं तो अपनी परमानेंट Working Capital को उससे फाइनेंस करो। लेकिन अग्रेसिव वाला क्या करेगा? उल्टा काम करेगा। अग्रेसिव वाला वैसा भी पैसे बहुत खर्च करता है, ये क्या करेगा? ये शॉर्ट टर्म फाइनेंस यूज करेगा परमानेंट Working Capital पे भी। अग्रेसिव बंदा है, ढंग से प्लान नहीं करेगा और दन फन में जल्दबाजी में ये डिसाइड करेगा, ओहो हो Working Capital का पैसा चाहिए, प्लान करेगा नहीं, मार्केट से, शॉर्ट टर्म मार्केट से उठा लेगा। जबकि कंजर्वेटिव बंदा प्रॉपरली प्लान करके चलेगा, इमरजेंसीज का भी ध्यान रखेगा, वो अपनी जो फ्लक्चुएटिंग Working Capital है उसको भी कोशिश करेगा कि मैं लॉन्ग टर्म से फाइनेंस कर लूं, पैसा बचाने के चक्कर में। मैचिंग वाला क्या करेगा? जितने ड्यूरेशन की रिक्वायरमेंट है उतने ड्यूरेशन का ही लोन लेगा, कोई सा भी लोन ले लेकिन वो फिट करेगा इसको।
यानी कि ये भी थोड़ा सा ना इस कॉन्फिडेंस में चलता है कि यार मेरी रिक्वायरमेंट इतनी आएगी, इतनी ड्यूरेशन की आएगी, तो इसका बिजनेस फ्लक्चुएटिंग नहीं होता होगा। आइसक्रीम बिजनेस होता है जैसे, वेरी क्लियरली गर्मियों में डिमांड बहुत ज्यादा आएगी, सर्दियों में इतनी नहीं आएगी। रेनकोट, अम्ब्रेलाज, ऑब्वियसली आप इसको बारिश में काम लोगे या फिर एक्सट्रीम गर्मी में काम लोगे। सर्दियों में तो ना रेनकोट काम आना है और ना ही छतरी काम आनी है। तो कई बिजनेसेस होते हैं जो मैचिंग फंडिंग पॉलिसी यूज करते हैं। तीनों क्लियर है सबको? बताओ।
मैम सबसे महँगा एग्रेसिव है मतलब इसमें।
Yes ma'am.
इसके हिसाब से अग्रेसिव है।
और conservative
Short term sources of finance होते हैं ना, वो वैसे भी महँगे होते हैं।
तो सबसे ज्यादा पैसे अग्रेसिव खर्च करता है, matching is like okay okay.
हाँ, मैचिंग वाला बंदा एवरेज है,
और कन ठीक है, और कंजर्वेटिव में कम होते हैं पैसे खर्च क्योंकि लॉन्ग
वो कम, वो पैसे बचाने के चक्कर में ना हर चीज को उठा लेता है शॉर्ट लॉन्ग टर्म से, क्योंकि लॉन्ग टर्म सस्ता होता है।
लॉन्ग टर्म से। हम्म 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 हम्म। लेकिन मैम फिर इसकी लाइबिलिटी नहीं बढ़ जाती फिर, क्योंकि इसको इंटरेस्ट रेट पूरी पे करनी पड़ती होगी एज कंपेयर टू एग्रेसिव और उसके।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, तो कमिटेड कॉस्ट बढ़ जाती है।
ठीक है।
तो इसके उस इम्पैक्ट पे हम कमेंट नहीं कर सकते, क्योंकि डिपेंड करता है कि भाई फिर इसका बिजनेस मॉडल क्या है, कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट पे लॉन्ग टर्म लोन इसको मिल रहा है, डिपेंड्स।
हाँ।
ठीक है, पर इसकी इस बंदे की Choice है ये, उसके बेसिस पे हम इसको बोलते हैं कि ये कौन सी अप्रोच फॉलो करेगा Working Capital फंडिंग में।
ठीक है ma'am.
Okay,
Yes ma'am, okay.
now this is the type of question which examiners recently have started asking. देखो ये आपकी एग्जाम किट का क्वेश्चन नंबर 81 है और इसी तरह के क्वेश्चंस आजकल मिल रहे हैं एग्जाम में। Two companies A and B have been following average levels of working capital. Maximum और मिनिमम Working Capital दे रखी है, यानी बेयर मिनिमम इतनी चाहिए और ज्यादा से ज्यादा इतनी चाहिए, correct. A's working capital is financed with 4 million of long term debt, यानी हम बात कर रहे हैं ए की। ए का लॉन्ग टर्म डेट से 4 मिलियन फाइनेंस हो रहा है, बी का फाइनेंस हो रहा है 9 मिलियन, बी का 9 मिलियन लॉन्ग टर्म डेट से फाइनेंस हो रहा है। The balance of finance is from short term sources. Identify by clicking relevant boxes which type of working capital funding strategy each company is employing. A, A की बात करते हैं। ए ने 4 मिलियन का लॉन्ग टर्म डेट लिया हुआ है, 4 मिलियन लॉन्ग टर्म डेट। क्या बोलते हो, ए की फंडिंग स्ट्रेटेजी क्या है? एक non
Ma'am
सिर्फ फोर्टी परसेंट ही वो लॉन्ग टर्म से कर रहे हैं।
अग्रेसिव।
Forty percent long term, sixty percent short.
aggressive.
तो मैम ये थोड़ा थोड़ा मैचिंग नहीं लग रहा।
और मिनिमम उसको चाहिए ही चाहिए।
ऐसा नहीं, क्या होता है एग्जैक्ट फंडिंग रिक्वायरमेंट क्या होती है? जो आपकी मिनिमम रिक्वायरमेंट है वो किससे होनी चाहिए? लॉन्ग टर्म से। इसकी मिनिमम रिक्वायरमेंट कितनी है?
सिक्स।
सिक्स। क्या इसने सिक्स की लॉन्ग टर्म फंडिंग ली है?
No.
No ma'am, four ली है शॉर्ट टर्म से।
इसका मतलब जिस पे लॉन्ग टर्म फंडिंग चाहिए थी उसको भी शॉर्ट टर्म से फंड करा दिया।
हम्म, टू मिलियन का।
ये कौन सी अप्रोच है?
अग्रेसिव।
अग्रेसिव।
Aggressive.
लगाओ इस पे अग्रेसिव। ठीक है, बी के बारे में क्या विचार है?
मैम ये तो
Matching. Matching.
Matching Nine चाहिए, नाइन।
conservative. हम्म,
नहीं,
नाइन ही
नाइन लिया तो दे
जितना
चाहिए
दिया।
चाहिए उतना।
एग्जैक्ट उतने का उसने लॉन्ग टर्म डेट मैच कर दिया। मतलब जितना एग्जैक्ट मिनिमम चाहिए होता है उसने मिनिमम ही सेट किया है, बिल्कुल परफेक्ट। परफेक्ट मतलब this is matching. मैं थोड़ा सा सिचुएशन को बदल दूं क्या? ये नौ की बजाय what if इसका डेट नाइन की बजाय टेन आ जाए, what will you से?
Conservative ma'am,
conservative.
Conservative
जितना चाहिए तो उससे ज्यादा।
This is conservative.
हम्म।
समझ गए किस तरह से आप इस चीज को आइडेंटिफाई करेंगे कि कैसे ये अग्रेसिव मैचिंग या कंजर्वेटिव अप्रोच फॉलो कर रहे हैं?
Yes ma'am.
ठीक है, इस तरह का क्वेश्चन नई वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस है जो रिसेंटली एड अप हुए हैं। अब नेक्स्ट जो हेड आता है, जिसका मैंने आप लोगों को होमवर्क दिया था कि Working Capital रेशियोज आप लोग जरूर से लर्न करके आना, उससे Working Capital रिक्वायरमेंट निकालने पे सेकंड टाइप ऑफ क्वेश्चंस आते हैं। बड़े इजी से होते हैं। ये आप जब क्लास ट्वेल्थ में एक रेशियो वाली एक पतली सी बुक हुआ करती थी फोर्टी मार्क्स की, जिसमें कैश फ्लो स्टेटमेंट और रेशियो एनालिसिस हुआ करता था, ये सेम उसी सिस्टम पे चलते हैं। एक क्वेश्चन सॉल्व करके देख लेते हैं, रिवीजन हो जाएगा अपना इसमें। निकाल लो पेन पेपर कॉपी। करूँ स्टार्ट करूँ, रेडी हो सब?
Yes ma'am.
तो a company has annual credit sales of $27 million and related cost of sales is 15 million. Company has following targets. Receivable days आपके पास हैं, इन्वेंट्री डेज आपके पास हैं, ट्रेड पेएबल डेज आपके पास हैं और 360 डेज आपको अज्यूम करने हैं। थोड़ा सा इस चीज का ध्यान रखना, मैं जब पढ़ती थी ना, मैं इन तरह की चीजों में बड़ी गड़बड़ करती थी। 365 से ही ले लिया सब कुछ, थोड़ा सा कॉशियस होकर करना। What is the net investment in working capital required for the next year? फटाफट से हमारे पास Working Capital इन्वेस्टमेंट के लिए डॉलर में अमाउंट निकालना अभी के लिए जरूरत है हमारी। रिसीवेबल डेज में अगर मुझे रिसीवेबल्स का अमाउंट मिल जाए तो बात बन जाए।
Yes ma'am.
कैसे निकलेगा?
फॉर्मूला
लगाओ फॉर्मूला। क्या फॉर्मूला होता है आपके पास?
receivables
receivables किससे क्रिएट होंगे? सेल से,
credit sales receivables upon credit sales
into
Three sixty
Fifty fifty days.
Divide by
Three sixty
divided by three sixty. Hmm
365 मत कर देना, फटाफट से अमाउंट निकालो। इधर 3750, आगे ट्रिपल जीरोस,
three seven five zero. Yes ma'am.
ठीक है। ये तो अपने रिसीवेबल्स आ गए। फटाफट से इन्वेंट्री निकाल लो। इन्वेंट्री किस पे निकलेगी? कॉस्ट ऑफ सेल्स के बेसिस पे, मतलब कि fifteen triple zero triple zero कितने दिन है? सिक्सटी अपॉन थ्री सिक्सटी। ये अजीब सा नंबर आएगा, कितना आ रहा है?
One twenty five hundred.
125।
ma'am twenty Ma'am twenty five and five time zero.
नहीं नहीं, twenty five twenty five.
Sure
Yes ma'am.
Yes ma'am,
दिख रहा है
Yes ma'am, 25 लाख ही आ रहा है।
exact आ रहा है। हम्म हम्म
तो सिक्स वन फिफ्टी को डिवाइड कर लेगा। ठीक है ठीक है ठीक है। अब आ जाओ पेबल्स पे। ये आपके लिए एक सोर्स ऑफ फाइनेंस होते हैं, लेकिन पेबल्स किस पे क्रिएट होंगे? आपकी purchases.
Purchases
Cost of sales.
Perfect perfect, तो परचेजेस इधर आती हैं और 45 डेज का ये हमें टाइम देते हैं।
ma'am वो भी कॉस्ट ऑफ सेल्स ही जाएँगे। Forty five
How much is this?
Ma'am B part है answer.
One eight seven five one eight seven
one eight seven five two zero.
फटाफट से Working Capital रिक्वायरमेंट निकाल लो।
मैम बी पार्ट है answer.
eight one two five A part.
Eight
मतलब बेसिकली
नहीं, एक second, sorry sorry sorry.
B आ
आराम से
बी पार्ट है।
रहा है।
Four three seven five.
Four three seven Five.
4375। मुझे पैसे चाहिएंगे इन्वेंट्री के लिए, रिसीवेबल्स के लिए, लेकिन 1875 वाले लोग मुझे फाइनेंस भी कर देंगे। सो नटशेल में Working Capital requirement will be this.
हम्म four three seven
मैंने चेक नहीं किया है, तुम लोग चेक कर लो,
हाँ मैम सही है।
हाँ जी मैम, सही है।
सही है मैम।
ठीक है। तो ये इजीएस्ट टाइप का क्वेश्चन है, इसको बिल्कुल मिस मत करना। यानी तुम्हें सिर्फ और सिर्फ क्या करके जाना है, फॉर्मूलाज लर्न करके जाने हैं। अच्छा, अब बात करते हैं ईओक्यू की। अनफॉर्चुनेटली ये इतना इजी टॉपिक है, लेकिन पता नहीं क्यों as a teacher I have failed in telling the students कि इसकी सिंपल अप्रोच तुम वो यूज करो जो मैं कराती हूँ। पता नहीं ऐसा क्यों होता है। पिछले दो बैचेस में जब मैंने मॉक टेस्ट पेपर्स चेक किए, मैंने इसका क्वेश्चन दिया, बच्चों ने मेरी अप्रोच वाली यूज नहीं करी, बुक की अप्रोच यूज करी और सबने गलतियां करी, सबने गलतियां करी। मैं तुम्हें बताती हूँ अप्रोच क्या थी। प्लीज चीजों को सिंपल रखना, क्योंकि बच्चों ने ये सोचा कि नहीं यार बुक वाला ही मार्क्स देगा, जो गलत हो जाएगा ना उससे तो मार्क्स वैसे भी नहीं मिल रहे। इसलिए सही करने के लिए उसकी इजीएस्ट अप्रोच जो मैंने बताई है, अभी ये क्वेश्चन कराऊंगी, तुम्हें वही अप्रोच करनी है। मोस्ट लाइकली अगर ईओक्यू का क्वेश्चन आता है तो वो उसी चीज के साथ आता है जो मैं करा रही हूँ। ईओक्यू है क्या? ये वो क्वांटिटी होती है जो आप अगर ऑर्डर करते हैं तो सबसे ज्यादा कॉस्ट इफेक्टिव पड़ती है। क्यों? आप जितनी बार ऑर्डर करेंगे, एक तो ऑर्डरिंग कॉस्ट लगती है, हम अगर सोचें कि यार ऑर्डरिंग कॉस्ट कम लगेगी, कम ऑर्डर करो तो तुम स्टॉक भर के रख लोगे तो होल्डिंग कॉस्ट लगेगी। यानी इधर भी मार उधर भी मार, तो क्या करें, एक बैलेंस बनाए। बैलेंस किसमें बनेगा? ईओक्यू में। यानी इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी एक ऐसी क्वांटिटी होगी जो मेरी ऑर्डरिंग कॉस्ट को भी मिनिमम रखेगी और होल्डिंग कॉस्ट को भी मिनिमम रखेगी। Best quantity which I should order every time. एक खास बात, ईओक्यू के लेवल पे ऑर्डरिंग कॉस्ट और होल्डिंग कॉस्ट बराबर आती है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, होल्डिंग कॉस्ट पर यूनिट होती है और आप इसको मल्टीप्लाई किससे करते हैं? एवरेज इन्वेंट्री से। इस बात का ध्यान रखना, ये जो होल्डिंग कॉस्ट होती है this is average per unit और आपको इसको multiply, sorry this is average cost, annual cost per unit, this is annual cost per unit. इसको मल्टीप्लाई किससे करते हो? एवरेज इन्वेंट्री से। कारण आप हमेशा होल्डिंग सेम यूनिट्स की नहीं रखते हो, महीने के स्टार्टिंग में ज्यादा यूनिट्स होल्ड होती हैं, महीने के एंड में कम होती हैं, तो हम एवरेज आउट ले लेते हैं। ठीक है, तो इस चीज का ध्यान रखना होता है कि जब हम होल्डिंग कॉस्ट निकाल रहे हो तो हमें एवरेज इन्वेंट्री लेनी है और into holding cost per unit लेनी है। इसके क्वेश्चन में कई बार कॉस्ट ऑफ फाइनेंस भी दी होती है, वो होल्डिंग कॉस्ट में जुड़ती है। याद है कुछ इनिशियल फर्स्ट दो एग्जाम्पल स्टडी टेक्स्ट के ही,
Yes ma'am.
ठीक है, वो यहाँ यूज होते हैं।
Yes ma'am.
अब जैसे एक तो सिंपल क्वेश्चन आ सकता है, तुम्हें एनुअल डिमांड दे दे, कॉस्ट ऑफ फाइनेंस दे दे, होल्डिंग कॉस्ट दे दे, ये तो ठीक है। उलझा हुआ क्वेश्चन जिस पर ज्यादा मार्क्स होते हैं, जो मैं कह रही हूँ कि अनफॉर्चुनेटली बच्चा उस तरीके से नहीं करता जैसे मैं कराती हूँ, वो गलती कर बैठते हैं। ये क्वेश्चन पूरा नहीं कराऊँगी, I just want to discuss
Got ma'am.
this, ठीक है,
Yes, ma'am.
इसको ध्यान से देखते हैं और तुम्हें एग्जाम में कैसे करना है वो भी देखते हैं। KXP को currently orders 15,000 units per month of product Z, demand for which is constant. There is only one supplier of product Z and the cost of product Z purchases over the last year was five lakh forty thousand dollars. मुझे ये एक्सेल पे करना है यार, तुम लोग भी इसको एक्सेल पे करो, क्योंकि अगर ये क्वेश्चन आता है कैलकुलेटिव तो फिर ये सेक्शन सी का ही आएगा। निकालो एक्सेल, एक्सेल पे करते हैं इसको, मेरे साथ साथ ही एक्सेल पे करते चलना ताकि ये यहीं के यहीं तुमसे क्लोज हो जाए।
Dolly, you are doing ना?
यस मैम, एक्सेल पे।
चलो, 15,000 यूनिट्स आपको पर मंथ चाहिए। आप अभी तक 5,40,000 में इसको खरीदते आ रहे हैं। The supplier has offered a 2% discount on orders of product Z of 30,000 units or more. Scheme क्या है? आप अगर 30,000 यूनिट्स और मोर ऑर्डर करेंगे तो आपको डिस्काउंट मिलेगा 2% का। Each order costs KXP को 152 place and the holding cost is 24 cents per unit per year. Holding cost मुझे क्या चाहिए होती है? पर यूनिट चाहिए होती है और एनुअली चाहिए होती है। यानी होल्डिंग कॉस्ट मुझे डायरेक्ट दे रखी है, ऑर्डरिंग कॉस्ट मुझे डायरेक्ट दे रखी है। एटलीस्ट मैं ये दो इंफॉर्मेशन तो लिख लूं। 24 सेंट्स को 0.24 डॉलर कर दूं। हम्म,
हाँ मैम, ठीक है।
ठीक है।
Yes ma'am.
Economic order quantity क्या है? What is the economic order quantity right now? 15,000 ये लोग कर रहे हैं ऑर्डर, तो ये इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी तो नहीं, पर ये है कि भाई तुम 15,000 अभी ऑर्डर कर रहे हो। तो अब मैं जो अपनी टेक्निक बोलती हूँ वो क्या टेक्निक है? आप अभी क्या सिस्टम फॉलो करते हो वो करो, ईओक्यू से क्या सिस्टम होगा वो करो। और यहाँ पे क्वेश्चन बोल रहा है कि आप अगर 30,000 यूनिट्स ऑर्डर करोगे तो क्या इंपैक्ट आएगा। ठीक है, समझ गए? तो मैं 15 और 30 का कॉम्बिनेशन ही कर लूं, वो ईओक्यू के बारे में बात ही नहीं कर रहा, वो सिंपल सिंपल ये पूछ रहा है कि 30,000 वाला डिस्काउंट ले लेना चाहिए क्या। अब क्वेश्चन और किस तरीके से आ सकता है?
तो मैम
आपका एग्जिस्टिंग पॉलिसी हो सकती है, क्वेश्चन बोल सकता है कि इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी बताओ और डिस्काउंट स्कीम ऑफर करी है आपको बिजनेस ने, ये बताओ कि तीनों में से कौन से वाले सिस्टम पे जाना चाहिए, ईओक्यू वाले पे, एग्जिस्टिंग सिस्टम पे या डिस्काउंट वाले पे। ये क्वेश्चन हो चाहे 30 वर्सेस 15 हो, करने का तरीका एक ही है। ठीक है, हाँ जी, what was the question बताओ।
मैम इसमें मैं ये पूछ रही थी कि हमें ये क्यों नहीं निकालना, बस फिफ्टीन और थर्टी वाले में कंपेयर कर देना है।
बस।
ठीक है।
ठीक है, वो इसलिए नहीं निकालना क्योंकि इनके पास चॉइस ही नहीं है। पंद्रह अभी कर रहे हैं और डिस्काउंट लेने के लिए कितना करना है, थर्टी। तो ईओक्यू पे दिमाग लगाने का कोई मतलब ही नहीं है। डिस्काउंट
ठीक है ma'am.
Same ही आए।
तो तभी मिलेगा जब थर्टी आप ऑर्डर करोगे।
Hmm, make sense.
ठीक है, तो अब आप इसमें एक सिंपल सा तरीका जो मैंने बोला है, हमेशा टोटल परचेज कॉस्ट निकालो। ये बच्चे निकालते नहीं हैं, टाप जाते हैं इसको। निकालो, जब डिस्काउंट मिल रहा है तुम्हारी परचेज कॉस्ट पे डिफरेंस आएगा। होल्डिंग कॉस्ट ऑर्डरिंग कॉस्ट निकाल के छोड़ देते हैं क्योंकि बुक नहीं निकालती। परचेज प्राइस पे चेंज आएगा क्योंकि आपको डिस्काउंट मिल रहा है। तो पंद्रह हजार यूनिट्स जब आप ऑर्डर करते हैं तो आपकी परचेज प्राइस कितनी आती है? आती ही नहीं आती है फाइव फोर्टी।
Yes ma'am, five lakh forty thousand.
अगर thirty thousand units order करेंगे तो कितनी आएगी?
Ma'am इसकी डबल पे डिस्काउंट मैम पर यूनिट।
पे डिस्काउंट।
हम्म।
ठीक है, लेकिन डबल नहीं, एक बार अपन ये देखते हैं, ये जो फाइव फोर्टी है ना, ये पूरे साल की है, यानी एनुअल डिमांड कितने में मीट हो रही है? फाइव फोर्टी में। अगर मैं थर्टी थाउजेंड का करूँगी तब भी फाइव फोर्टी रहेगी, वरना एक काम ये करो, परचेज कॉस्ट पर यूनिट निकाल लो।
ओके, पर यूनिट है। हाँ ये बेटर है मैम।
ठीक है, सिंपलेस्ट काम करो, इजीएस्ट जो तुम्हें समझ में आए। ये बैठ रहा है थर्टी सिक्स पर यूनिट। ठीक है, थर्टी सिक्स पर यूनिट।
हाँ, five forty divided by fifteen.
वैसे ये लॉजिक सही नहीं है, पंद्रह हजार हर महीने कर रहे हैं वो, तो एनुअल डिमांड कितनी आएगी?
पंद्रह Into बारह।
One lakh eighty thousand.
So ma'am one lakh eighty thousand.
hmm, Perfect, पंद्रह हजार इंटू, ओ सॉरी, पंद्रह हजार इंटू बारह, तो आपकी परचेज कॉस्ट कितनी आएगी?
बारह। Five lakh forty thousand divided by one lakh eighty thousand.
Three. ठीक है, अच्छा अब थ्री आ गई, थ्री पे आपको डिस्काउंट देना है, कितना डिस्काउंट दे रहे हो?
Yes.
Two percent into ninety eight percent कर दूं, चलता है?
Yes ma'am.
अभी भी एनुअल डिमांड में तो कोई चेंज है नहीं, तो टोटल परचेज कॉस्ट कितनी आएगी?
No ma'am.
फाइव ट्वेंटी नाइन टू हंड्रेड। यहां बच्चा चूक जाता है, वो इसका एनालिसिस देता ही नहीं है क्योंकि बुक नहीं देती। ठीक है, समझ गए? ये गलती प्लीज मत करना। सिंपल तरीका, जब भी डिस्काउंट का केस आएगा हम टोटल कॉस्ट ऑफ इन्वेंट्री लेंगे। टोटल कॉस्ट ऑफ इन्वेंट्री क्या होती है? उसकी परचेज कॉस्ट, उसकी total ordering cost, total ordering cost और उसकी टोटल होल्डिंग कॉस्ट। मैंने ये बताया, तुम सिंपल तीनों कॉस्ट को लो, मत उलझो कि किस किस में परचेज कॉस्ट लेनी है किस में नहीं लेनी है, तुम्हें हमेशा लेनी है।
बुक क्या करती है, जहाँ डिस्काउंट नहीं होता वहाँ परचेज कॉस्ट नहीं लेती, तो डिस्काउंट के केस में भी परचेज कॉस्ट का डिफरेंस अलग दिखा देती है। It's confusing for the student. तुम हमेशा ले लो, जहाँ सेम होगी वहाँ सेम पड़ी रहेगी, क्या दिक्कत है। ठीक है, तो यहाँ पे ये तीनों निकालते हैं और एक एक करके इनकी तैयारी करते हैं। मेरे पास परचेज कॉस्ट कितनी आ गई, 15,000 में 540 रहेगी और 30,000 के केस में 529,200 रहेगी। ऑर्डरिंग कॉस्ट, पूरी डिमांड ये है, हम एक बार 15,000 यूनिट्स ऑर्डर करते हैं और ordering cost per unit पर ऑर्डर कितनी है, 150। चेक करो जरा, 1800 मैंने सही निकाला क्या? ये देखो, टोटल डिमांड डिवाइड बाय 15,000 कर दिया मैंने, आपके कितने नंबर ऑफ ऑर्डर बनेंगे और इंटू 150।
करेक्ट है मैम, करेक्ट है।
ठीक है, यही चीज इसमें आ जाओ, एनुअल डिमांड 180, मेरा एक ऑर्डर 30,000 का, ये आ गए नंबर ऑफ ऑर्डर्स इंटू 150 पर ऑर्डर, 900 की ऑर्डरिंग कॉस्ट। ओहो, यहाँ भी बचत, लेकिन होल्डिंग कॉस्ट में ऐसी तैसी होगी अभी। 30,000 यूनिट्स होल्ड करोगे आप, तो होल्डिंग कॉस्ट कैसे निकलेगी, कैसे निकलेगी?
Fifteen thousand divide by two.
average inventory के बेसिस पे 15,000
Fifteen divided by two into में point two four.
Point two four, perfect. आप ऑन एन एवरेज 15,000 महीने के स्टार्टिंग में होल्ड करोगे, जीरो एंड में होल्ड करोगे, एवरेज कर लो 15,000 डिवाइड बाय 2 इंटू 0.24। जब 30,000 यूनिट्स होल्ड करोगे तो क्या सिचुएशन होगी?
Thirty thousand divided by two multiply zero point two four.
Perfect, बढ़ गई ना, तो अपना लॉजिक सही बैठ रहा है। 15,000 यूनिट्स ऑर्डर कर रहे थे तो देखो होल्डिंग कॉस्ट कम आ रही थी। और इस सिचुएशन को देख के क्या बोलते हो, what is the EOQ? This 15,000 is the EOQ।
Fifteen thousand.
ठीक है, 15,000 ईओक्यू था। तो चलो अब अपन इवेल्युएट कर लेते हैं दोनों ऑप्शंस में से हमें कौन सा वाला ऑप्ट करना चाहिए। ध्यान रखना, परचेज कॉस्ट निकालना, that's the only thing I am telling you. ठीक है, अब क्या बोलते हो?
Thirty thousand.
With 30,000 units, your cost is getting saved.
Ma'am third
How much is saving?
Nine thousand nine.
9,900.
hmm ninety nine hundred.
ठीक है, saving in accepting the discount ये जो टू परसेंट के डिस्काउंट ऑफर थी, इसको एक्सेप्ट करने की वजह से क्या फायदा हुआ? नाइनटी नाइन हंड्रेड डॉलर्स बच गए। समझ गए? ठीक है। तो जो मैं हाईलाइट करके बोल रही थी कि बच्चे इतनी इजी चीज को गलत करते हैं, उसका कारण होता है परचेज कॉस्ट को उड़ा देना। बच्चे परचेज कॉस्ट ही नहीं डालते। टोटल कॉस्ट ऑफ इन्वेंट्री निकालो, तुम मत उलझो किसी और सिस्टम में। बुक इसको क्यों नहीं करती? क्योंकि बुक क्या करती है, इसको एक लाइन आइटम में डाल देती है या स्टेटमेंट में डालने की बजाय ले रही है, स्टेटमेंट में नहीं ले रही, और बच्चा भूल जाता है इसको लेना। तो अपने को ये नहीं करना, तुम सीधा स्टेटमेंट में लो। अगर डिस्काउंट है तो एक पर्टिकुलर क्वांटिटी पे क्या टोटल कॉस्ट ऑफ इन्वेंट्री आएगी, दूसरी क्वांटिटी पे जिस पे डिस्काउंट है उस पे क्या टोटल वैल्यू आएगी, टोटल कॉस्ट ऑफ इन्वेंट्री आएगी। दो, दोनों, दोनों में से जिस पे भी हमारी बचत होगी उस वाले को हम ऑप्ट कर लेंगे। और ये तो ईओक्यू से भी अच्छा हो गया जस्ट because of discount. समझ गए?
Yes ma'am. Ma'am एक क्वेश्चन है डस्टी को, उसमें क्या किया है, नॉर्मल हमें दे रखा है कि हम क्या इन्वेंट्री मैनेजमेंट फॉलो कर रहे हैं, फिर ईओक्यू पूछा है, फिर हमसे डिस्काउंट का पूछा है।
Yes ma'am.
तो उसमें वो डिस्काउंट हमें एक्सेप्ट करना चाहिए या नहीं पूछा, तो हमें वो डिस्काउंट वाला जो प्लान है वो ईओक्यू से कंपेयर करना है या एक्चुअल जो वो लोग फॉलो कर रहे थे उससे?
हम्म, तीनों से करो, पहले तो एक्चुअल वाले पे बात करो, फिर बात करो कि भाई ईओक्यू पे अगर होगा तो सेविंग होगी, और तीसरा फिर इन्होंने डिस्काउंट दे दिया तो क्या होने वाला है।
बहुत कंफ्यूजन हो जाता
तो डिस्काउंट ऑफर एक्सेप्ट करनी है नहीं करनी है वो पता चल जाएगी उससे। ठीक है, वैसे डिस्काउंट ऑफर ईओक्यू भी बीट कर जाती है कई बार।
है। Yes ma'am.
Ma'am यहाँ पे भी तो की ये तो ये क्यों था क्योंकि दोनों इक्वल थी ऑर्डरिंग और होल्डिंग कॉस्ट।
हाँ, कई बार कर जाती है। हाँ,
मैम मैम उस उस क्वेश्चन में ना हम एक एडजस्टमेंट दे रखी है ओवरड्राफ्ट की, वो मुझ उससे वो लोग average average inventory level change करते ना, उस पॉइंट में बहुत कंफ्यूजन होती है कि लोग क्या कर रहे हैं।
हम्म, अभी प्रॉब्लम्स नहीं, प्रॉब्लम क्लास नहीं, revision should not be mixed with problem class.
प्रेजेंटेशन इस समय। Okay.
ठीक है, चलो आप आगे बढ़ते हैं।
मैम वो प्रॉब्लम में ले चुका आपको
हाँ,
प्रॉब्लम में पिछली प्रॉब्लम क्लास में आपसे ले चुका हूँ।
लीवी होगी, हाँ पक्का। देखना बेटा, वो उसको चेक करना, प्रॉब्लम क्लासेस में होगा वो।
मैम वो नीचे होल्डिंग कॉस्ट में कौन सी कॉस्ट ऐड करते हैं, एक केस होता है वो।
आ, फाइनेंसिंग कॉस्ट, हाँ पंद्रह परसेंट होती है, तो आपकी पर यूनिट पे पंद्रह परसेंट और जोड़ दो, पर यूनिट जो सेलिंग प्राइस आ रही है ना उसके ऊपर।
फाइनेंसिंग, ठीक। ठीक है मैम, यस मैम, ठीक है।
ठीक है, चलो ओके, आगे बढ़ते हैं। अब नेक्स्ट आ जाते हैं अर्ली सेटलमेंट डिस्काउंट पे। नेक्स्ट वेराइटी ऑफ क्वेश्चंस जिसपे सेक्शन सी का क्वेश्चन ज्यादा बनता है एज कंपेयर टू छोटा, पर छोटे भी आ जाते हैं, तो अपन दोनों तरीके से देखते हैं, अर्ली सेटलमेंट या फिर अर्ली पेमेंट डिस्काउंट, दोनों पार्टीज के केस में हो सकता है। एज अ सेलर आप अपने कस्टमर को दे सकते हो, और आपका सप्लायर आपको दे सकता है, तो दोनों ही केसेस में हो सकता है। इसका जो तुम फॉर्मूला देखोगे, इस फॉर्मूले में अमाउंट लेट टू पे है, यहाँ भी अमाउंट लेट टू पे है, तो ध्यान रखना ये तो वो है जो हमारा रिसीवेबल हमें देगा, ये वो है जो हम अपने पेबल को देंगे, बस बाकी फॉर्मूला बिल्कुल सेम है, absolutely same. Earlier the money is received, earlier the money is paid, received by the payable basically. तो फॉर्मूला बिल्कुल सेम है। इससे कॉस्ट ऑफ डिस्काउंट या बेनिफिट ऑफ डिस्काउंट निकल के आ जाता है। आप अगर अपने रिसीवेबल को डिस्काउंट दे रहे हो तो ये कॉस्ट ऑफ डिस्काउंट होगी, आपका पेबल अगर आपको डिस्काउंट दे रहा है तो आपका डिस्काउंट आपके लिए बेनिफिट होगा। ठीक है, इसके ऊपर एक छोटा सा क्वेश्चन प्रैक्टिस करते हैं, लंबा वाला भी कराऊँगी, पहले छोटा वाला देखो। Swapco is due to receive, निकाल लो pen copies. Swapco is due to receive goods costing 2500, यानी यहाँ पे पार्टी कौन इन्वॉल्व है, रिसीवेबल या पेबल? कौन है भाई, रिसीवेबल या पेबल?
रिसीवेबल।
रिसीव
पेबल।
रिसीवेबल है, मुझे तो पेबल लग रहा है,
पेबल है मैम।
पेबल not receivable. आप गुड्स रिसीव कर रहे हो तो पेमेंट करोगे भाई। The terms of trade state that payment must be received within 3 months. Received से कंफ्यूज मत होना, 3 महीने के अंदर अंदर पेमेंट तुम्हें करना है। However, a discount of 1.5% will be given for payment within 1 month. It's too confusing कि ये पेबल का है या रिसीवेबल का है, तो यहाँ पे मैंने हार मान ली, फॉर्मूला तो सेम ही है। Annual percentage of ignoring the discount and paying within 3 months. क्या पूछ रहा है question? Annual percentage cost of ignoring the discount. इसका मतलब डिस्काउंट मेरे लिए बेनिफिट आ रहा होगा, अगर उसको मैं इग्नोर करती हूँ वो मेरे लिए कॉस्ट बन जाएगी, पेबल ही है। जरा निकालो फॉर्मूला और फिर इसको अप्लाई करना चालू करते हैं। 1 plus discount upon amount let to pay, correct?
Yes ma'am.
1 plus,
discount discount is one point five.
तो 1.5 के डिस्काउंट को कैसे लिखें?
मैम वैसे भी निकाल सकते हैं इनटू में ट्वेंटी फाइव हंड्रेड करके।
डायरेक्ट 1.5 लिख देते हैं।
मैम ट्वेंटी फाइव hundred का वन पॉइंट फाइव लेंगे।
ma'am thirty seven पॉइंट five आएगा ना? ट्वेंटी फाइव हंड्रेड का वन पॉइंट फाइव का one point five.
हम्म ट्वेंटी फाइव हंड्रेड का one point five Percent ऐसे लेंगे।
correct. वैसे डायरेक्ट 1.5 भी लिख सकते हो, 1.5 भी लिख सकते हो आप परसेंटेज में भी।
Thirty seven point five.
अमाउंट टू पे फिर मैं करूँगी, हाँ फिर मैं ये करूँगी।
ऊपर वन पॉइंट फाइव, फिर हंड्रेड माइनस वन पॉइंट फाइव ऐसे।
अगर तुम इसके ऊपर ले रहे हो तो फिर ध्यान रखना, फिर यहाँ पे 2500 का डिस्काउंट लेना और नीचे भी फिर 2500 माइनस डिस्काउंट करना।
तो मैम वैसे देखा जाए तो मैथमेटिकली तो बात एक है, ऊपर इंटू हो रहा है, नीचे भी इंटू हो रहा है।
ठीक है, दोनों तरीके से कर सकते हो, एक ही है। एग्जैक्टली एग्जैक्टली, तो मैथमेटिकली बात एक ही है, इसलिए घबराना नहीं इस चीज पे। Next, number of periods. Number of periods क्या होते हैं? जितने टाइम पहले पैसा पे किया गया है या रिसीव किया है उसको डिनोमिनेटर में लेना है। ये कितने टाइम पहले आ रहा है? महीनों में,
दो महीने पहले।
Two months.
Six आएगा अक्टूबर।
बारह ऑन टू, ठीक है, माइनस वन निकाल लो।
हम्म, सिक्स पीरियड्स। वन।
पावर सिक्स है, छह बार कर देना इनटू इक्वल टू कैलकुलेटर पे।
D option nine point four nine.
ये 9.49 और 34 बहुत आसपास है, कोई दिक्कत तो नहीं है ना?
नहीं मैम, फोर नाइन क्लियरली आ रहा है।
मैम मेरा नाइन पॉइंट थ्री फोर आ रहा है।
नाम लेते ही समस्या हाजिर।
मैंने मैंने तीन डेसिमल प्लेस तक के लिए।
तीन डेसिमल प्लेस आने की जरूरत पड़ रही है क्या?
पूरा भी लेंगे तो भी नाइन पॉइंट फोर नाइन ही आ रहा है मेरा तो।
चेक कर लेती हूँ। 1.5 divide by this will be 98.5, right?
Hmm, zero point zero one five double two eight four To six.
हाँ जी, five two.
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह। नहीं साहब, आप लोग कुछ गड़बड़ कर रहे हो, फोर नाइन ही आ रहा है तो क्या गड़बड़ कर रहे हो तुम? वापस से रिकैलकुलेट करो। 19.49 आ रहा है इनका ये करके, ये, ये वाली जो वैल्यू है ना,
मैम मैम मेरा भी आ गया, बस मैंने ना वो पूरा नहीं लिया था ना, जब पूरा ले रहे हैं तो नाइन पॉइंट फोर नाइन आ रहा है, और जब मैंने थ्री डेसिमल प्लेस तक लिया है तो थ्री फोर आ रहा है मेरा।
तो आ रहा है। अच्छा अच्छा, पूरा ही लो यार इसमें तो, कैलकुलेटर पे एक के बाद एक करते चलो।
मैम कैलकुलेटर पे ये कैसे पावर कैसे सॉल्व करते हैं?
मैम नाइन पॉइंट फोर नाइन ही आ रहा है, नाइन पॉइंट फोर नाइन है।
हाँ वही कह रही हूँ, फोर नाइन ही आ रहा है।
मैम ये कैलकुलेटर पावर वाला कैसे करा आपने?
हाँ मैम ठीक है, आ गया आ गया।
मैंने तो इसमें कैलकुलेटर से कर दिया, इनटू इक्वल टू करके।
रेज टू the पावर।
कैलकुलेटर में कैसे पर ma'am?
Six, six time ma'am ने मल्टीप्लाई कर दिया, वन इक्वल इक्वल करके। मैम साइंटिफिक कैलकुलेटर तो अलाउड है।
तो जो इनटू इक्वल टू है ना, उससे थोड़ा सा जल्दी हो जाता है, वरना आप उस वैल्यू को मल्टीप्लाई करते रहो, क्योंकि बिना मेमोरी वालों में कईयों में तुम्हारे वो चलेगा नहीं, इनटू इक्वल टू वाला साइंटिफिक पे नहीं चलेगा, तो मल्टीप्लाई बाय सिक्स कर देना तुम, सॉरी सिक्स टाइम्स मल्टीप्लाई कर देना, ठीक है। चलो नेक्स्ट, अब इसके बाद में क्या, अब सेक्शन सी टाइप के क्वेश्चंस, जिसमें एक बार तो रिसीवेबल को आप डिस्काउंट देंगे, दूसरी बार पेएबल आपको डिस्काउंट देगा। स्टेप्स कॉमन है हमेशा के, लेकिन दो क्वेश्चन मैं स्क्रीन पे लेके आई हूं, इसमें से एक मैं तुम्हारी चॉइस का कराऊँगी, दूसरा वाला तुम अपने आप करोगे। ये दोनों, ये दोनों मस्ट होने चाहिए, यानी कि ये के एक्स पी और नेसुद को। वैसे ये मैंने पहले भी दोनों करा रखे हैं, पर एक बार मैं इसके अप्रोच तुम्हें वापस दिखाना चाहती हूँ, क्योंकि बुक ने हर बार अप्रोच अलग-अलग यूज करी है।
<laughs> I can not move now. ठीक है, मतलब कि क्या है इसमें आपको same set of steps follow करने हैं। हर क्वेश्चन में लगाओ, बुक में वो स्टेप्स चेंज होते रहते हैं। क्या स्टेप्स आते हैं, कौन सा कराऊं बताओ, नेसुद कराऊं या के एक्स पी को कराऊं, which ever you want.
Ma'am नहीं सुन करा दो।
मैम कोई भी हम्म कोई भी करा दो।
ये करा दूं?
हम्म।
है थोड़ा सा लेटेस्ट सा क्वेश्चन है, वो ज्यादा पुराना है। चलो, नेसुद को हैज, हाँ, नेसुद को हैज क्रेडिट सेल्स ऑफ, मैं इसमें पहुँच रही हूँ early settlement discount offered by supplier पे, तो पेबल वाले पे, वैसे भी रिसीवेबल वाले के क्वेश्चंस बहुत सारे हैं। इसको ढूंढो, ये आपको कहाँ मिलेगा। सबसे अच्छी बात Working Capital की, क्वेश्चन अपने अपने हिस्से को सेग्रीगेटेड रखता है। मुझे ये मिलेगा,
थर्ड वाले में फाइनेंस डायरेक्टर में से one percent credit sale into, अच्छा ये इंटरपेलेबल डेट का है।
रीड करो जरा,
फर्स्ट पैरा
क्रेडिट सेल आपकी 45 मिलियन की होती है।
ठीक है मैम।
आप ट्रेड पेबल्स को ऑन एन एवरेज कितने में सेटल करते हैं?
Sixty days.
60 days में। तो करंट पॉलिसी क्या है तुम्हारी? 60 डेज की है। 60 डेज में आप सेटल करते हैं। One of its suppliers has offered early settlement discount 0.5% का, अगर पेमेंट कितने में कर दें तो 30 डेज में कितने का डिस्काउंट मिलेगा?
Point five
0.5%। सबसे पहली चीज इंफॉर्मेशन लिखना, इंफॉर्मेशन लिख के थोड़ा सा दिमाग में बैठ जाता है, then it becomes easy to do the question. Administrative cost will be increased by 500 if early, early settlement discount is taken. यानी इस केस में एक कॉस्ट अराइज होगी, एडमिन कॉस्ट। कितने की अराइज होगी?
Five hundred Dollar.
five hundred.
500 की पूरे साल की। Nesut को buys components worth 1.5 million per year from this supplier, यानी how much is the amount involved?
One point five million.
ठीक है, यहाँ तक इंफॉर्मेशन लिखो। जिस तरह के स्टेप्स मैं यूज कर रही हूँ आपको यही वाले स्टेप्स हर क्वेश्चन में यूज करने हैं, हर क्वेश्चन में ये फिट होंगे। हर बार एग्जामिनेशन में या फिर एग्जामिनर ने अप्रोच बदल रखी है, because the student can opt for any approach, आप एक ही रखो। ठीक है, सबसे पहली चीज मैं बोलूँगी इसमें करंट सिचुएशन और प्रपोज सिचुएशन का डेटा कलेक्ट करो। करंट सिचुएशन के रिसीवेबल्स और नई सिचुएशन के रिसीवेबल्स का बैलेंस चाहिएगा मुझे। सबसे पहला आइटम मुझे करंट सिचुएशन के सॉरी पेबल्स का बैलेंस मिल सकता है,
Yes ma'am.
कैसे निकलेगा?
Sixty sixty into one point five divided by three sixty या थ्री सिक्सटी फाइव।
ठीक है, 360 देने हैं क्या? 360,
Three sixty.
Seventy फाइव लाख आ रहा है।
1.5 million को खोल लो, कितना आ रहा है बेटा?
Seventy five lakh.
Okay, this is 360, 75 lakh बता रहे हो, कैसे आ सकता है?
हाँ।
15 लाख का 75 लाख कैसे हो गया?
मैम थ्री जीरोस तक ले लें, जरूरी पूरा खोलना।
ये पूरा कट जाएगा।
टू लाख फिफ्टी आएगा मैम।
अभी तो तुम लोगों ने करा था, अभी तो किया था जब मैं कह रही थी कि ये तो सिक्स सिक्स है, वन फिफ्टी सिक्स से कैसे जा सकता है?
हाँ मैम टू लाख फिफ्टी आ रहा है।
टू लाख फिफ्टी।
टू लाख फिफ्टी ये तुम्हारे पेबल्स का बैलेंस होगा पूरे साल भर का ये होता है, उसमें से sixty days on an average पैसा आप रोक के रखते हो, यानी आपका पेबल्स का बैलेंस कितना होता है? टू फिफ्टी का, करेक्ट?
हम्म, करेक्ट।
नए वाले अरेंजमेंट में बताओ जरा तुम्हारे पेबल्स का बैलेंस कितना रहेगा?
हम one lakh twenty five thousand.
Thirty days हो जाएंगे तो
मैं चेक कर लो।
तीस दिन ही हो जाएगा। अच्छा,
थर्टी टू तो तो जाएंगे।
तो पेबल्स का बैलेंस आएगा पंद्रह लाख। अब हम तीस ही दिन पैसा रोकेंगे तो कितना आ रहा है? आधा,
वन ट्वेंटी फाइव, वन लाख।
वन ट्वेंटी फाइव, आधा हो गया बेसिकली। तो यार ये जो फाइनेंसिंग पहले पेबल कर देता था, अब कौन करेगा?
ओवरड्राफ्ट।
यानी इसकी वजह से तो तुम्हारी फाइनेंस कॉस्ट में आएगा increase, correct? Increase in finance cost.
yes ma'am.
Two lakh fifty thousand minus one twenty five thousand, यानी अब वन ट्वेंटी फाइव थाउजेंड मुझे मार्केट से उठाने होंगे। क्या रेट पे? रेट है भी,
Four percent, four
four percent है ना मैम?
निकालो इसकी cost.
Ten thousand and five thousand.
How much?
Ma'am लेकिन ये कितने टाइम के लिए? एक महीना?
ऑन एन एवरेज हमेशा इतना चाहिएगा ही चाहिएगा,
Five thousand.
तो फाइव थाउजेंड आ गया
फाइव थाउजेंड। ये जो बैलेंस होता है ना राखी, इसका मतलब होता है कि आपका हर बार इतना अमाउंट तो पेबल्स का बैलेंस दिखेगा ही दिखेगा।
पूरे साल का।
हर महीने आप पैसा अटका रहे हो ना,
अच्छा, हाँ, आपने क्लास में बताया था ये कि आप ये गलती करते थे।
हम्म। ठीक है। तो इसमें क्या है, आप एक्स्ट्रा एक पच्चीस हर बार ही ओवरड्राफ्ट लेके बैठे रहोगे, क्योंकि अब पेबल्स को हर बार जल्दी पे करोगे, तो फोर परसेंट आपको सीधा सीधा इसकी कॉस्ट अब इनकर करनी होगी। तो मुझे एक तो कॉस्ट क्या दिख रही है, पांच हजार, दूसरी ये दिख रही थी,
परफेक्ट। एक और है एडमिनिस्ट्रेशन पचपन सौ।
कॉस्ट।
फायदा एक ही हो रहा है, डिस्काउंट मिल रहा है। कितने का डिस्काउंट मिलेगा जरा मुझे अमाउंट ऑफ डिस्काउंट और दे दो।
Ma'am one point five point five percent
पंद्रह लाख पे कितना दे रहा है वो?
सेवेंटी फाइव हंड्रेड
बस
यही आएगा मैम।
निकालो नेट बेनिफिट निकालो, मतलब हमें ये ऑप्शन लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। सेवेंटी फाइव हंड्रेड का फायदा, पांच सौ की एडमिनिस्ट्रेशन कॉस्ट
मैम लेना चाहिए।
Five hundred.
और पांच हजार का इंक्रीज इन ओवरड्राफ्ट।
दो हजार।
दो हजार हम्म।
अभी भी बच रहे हैं दो हजार। तो एक बिजनेस को तो एक डॉलर भी बचे तो भी वो इस चीज की कॉल ले लेता है।
ठीक है, यहाँ तो दो हजार डॉलर बच रहे हैं। अगर ये अमाउंट मिलियंस में होता है तो गजब, और भी गजब हो जाता है। तो इसका मतलब सीधा सीधा क्या हुआ, this offer should be accepted. Got it, clear?
Ma'am का
Yes ma'am.
Yes ma'am.
मतलब ये है ना मैम कि पहले मुझे ढाई लाख पे करना पड़ता था, अभी वन लाख ट्वेंटी फाइव पे करना पड़ रहा है। ले-
नहीं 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 नहीं, रुको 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 रुको, इसमें हमने किया क्या है, हर बार इसके हर क्वेश्चन में एक ही काम करना तुम लोग। सबसे पहले तो नया सिस्टम और पुराना सिस्टम अलग-अलग रखना, मतलब ओल्ड और न्यू का हम अलग-अलग कॉन्ट्रास्ट बनाएँगे, ओल्ड और न्यू। स्टेप वन, ओल्ड और न्यू दोनों के पेबल्स या रिसीवेबल्स का बैलेंस निकालो, बैलेंस निकालो दोनों का। इसके बाद में इन दोनों के बेसिस पे आप फाइनेंस कॉस्ट निकालेंगे। कैसे? या तो एक तरीका मैं ये बोलती हूँ, दोनों के ऊपर फाइनेंस कॉस्ट अलग-अलग कैलकुलेट कर लो, अपने आप दिख जाएगी कि ज्यादा आ रही है कि कम आ रही है।
हम्म, या फिर माइनस करके रेट लगा दो उस पर।
ठीक है, मुझे वैसे ये ज्यादा इजी लगता है कि इसके ऊपर भी फाइनेंस कॉस्ट लगाओ चार परसेंट की, इस पे भी लगाओ चार परसेंट की, अपने आप निकल के आ जाएगा कि इसमें सेविंग हो रही है कि इसमें सेविंग हो रही है।
स्टेप टू में आपने यही तो करवाया था मैम, ये दोनों के बैलेंस निकाल के।
हाँ, यहाँ पे मैंने अमाउंट का डिफरेंस ले लिया। हाँ, यहाँ अमाउंट का डिफरेंस ले लिया, तो ये ज्यादा मुझे बेटर अप्रोच लगती है कि दोनों का बैलेंस तुमने लिया, इसका बैलेंस आया था टू फिफ्टी, इसका बैलेंस आया वन ट्वेंटी फाइव, दोनों की फाइनेंस कॉस्ट निकालो, यानी कि मैं इंटू फोर परसेंट करूँगी दोनों को, तो ढाई लाख का चार परसेंट कितना आता है, दस हजार,
हम्म। मैम दस हजार।
इसका कितना आएगा, पांच।
पांच।
तो अब तुम्हें क्या दिख रहा है, अब मुझे दिख रहा है सेविंग इन फाइनेंस कॉस्ट। कितनी सेविंग दिख रही है, इन दोनों का डिफरेंस फाइव थाउजेंड की सेविंग हो गई। दूसरा, एक मेरी एडमिनिस्ट्रेशन कॉस्ट जो है वो बढ़ रही है, कि इधर तो इंक्रीज इन फाइनेंस कॉस्ट आ गई यार, अरे सॉरी सॉरी सॉरी, हम रिसीवेबल नहीं पेबल पे हैं। तो पहले जो पेबल था वो दस हजार की मेरे को बचत करा देता था, क्यों? क्योंकि मैं ढाई लाख का पेमेंट उसको लेट करती थी, करेक्ट? ढाई लाख का पेमेंट लेट होता था तो मुझे ओवरड्राफ्ट नहीं लेना पड़ता था, यानी कि टेन थाउजेंड की मेरी सेविंग कराता था ये पेबल पहले। अब कितनी सेविंग कराएगा, पाँच हजार की सेविंग कराएगा, यानी मेरे लिए नुकसान कितना हुआ because of finance cost, extra finance cost आने लग जाएगी। अब वापस से सुनो लव, सुनो, आपका पेबल को आप ढाई लाख का पेमेंट करते थे, ढाई लाख का पेमेंट रोक के रखते थे, तो ढाई लाख का ओवरड्राफ्ट नहीं लेना पड़ता था।
हम्म।
कितनी कॉस्ट बच जाती थी, दस हजार।
दस हजार।
अब कितनी बचेगी, पाँच हजार।
हाँ,
यानी अब नुकसान हो गया ना।
Yes ma'am.
पहले दस हजार बचती थी, अब पांच ही बचेगी, यानी पांच हजार का नुकसान हुआ। तो पहला नुकसान तो हुआ मेरा, ये सेविंग गई मेरी। दूसरा नुकसान मेरा क्या हो रहा है, एडमिनिस्ट्रेशन कॉस्ट का। लेकिन फायदा एक ही हो रहा है। What is that फायदा? आप पॉइंट फाइव परसेंट का डिस्काउंट पे पेमेंट कर रहे हो पेएबल को, यानी उसको आप सेवेंटी फाइव हंड्रेड बचा लोगे स्कीम में, पांच सौ जेब से लगेंगे और ये पांच हजार ओवरड्राफ्ट का जो सेविंग हो रही थी वो भी गई। गॉट it, समझ गए? और रिसीवेबल बिल्कुल इसका contrast है, सेम स्टेप्स
Yes
Yes ma'am.
Use करो। रिसीवेबल्स भी सबसे पहले बैलेंस कैलकुलेट करो, उनके ऊपर फाइनेंस कॉस्ट कैलकुलेट करो, उसका डिफरेंस देखो, फिर कोई कॉस्ट आ रही है तो वो देखो, और फिर डिस्काउंट की वैल्यू से कंपेयर करो। हमेशा यही स्टेप्स फॉलो करो। बुक बार बार अप्रोचेस चेंज कर देती है, you do not change the approaches please. और ये जो दोनों क्वेश्चन मैंने तुम्हारे सामने स्क्रीन पे डाले हैं, इसलिए डाले हैं, ये टॉपिक बिल्कुल कवर हो जाएगा if K X P को एंड नेसुद को is done. Okay, got it, समझे?
yes ma'am.
Yes ma'am.
ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं फैक्टरिंग पे। तो साहब फैक्टरिंग is extremely important है। क्या फैक्टरिंग में? फैक्टरिंग का एक तो तुमसे सवाल पूछती हूँ, एक with recourse why without recourse नाम की कोई चीज होती है। What is this with recourse and without recourse?
Ma'am with recourse में होता है कि वो मेरे पास आ सकता है वापस मांगने के लिए।
With recourse.
विदाउट रिकोर्स में
फैक्टर आपके पास वापस आ जाएगा अगर
हाँ।
हम्म इसमें
आपके रिसीवेबल ने पैसा नहीं दिया तो।
इसमें रिस्पॉन्सिबिलिटी कंपनी की होती है।
हाँ।
परफेक्ट। विदाउट रिकोर्स में क्या होता है, मेरे पास मत आना अगर रिसीवेबल ने पैसा नहीं दिया तो, आप जानो आपका काम जाने।
हम्म।
तो इसमें तो एफआर में तो याद रखना पड़ता है कि इसका ट्रीटमेंट क्या है। एफएम में सिंपल है, क्वेश्चन अपने आप बोलता जाएगा, वो करते जाओ। ठीक है, तो फैक्टरिंग के ऊपर सबसे अच्छी बात यही है, क्वेश्चन जो बोलेगा वो करना है। मैंने इसमें होमवर्क के लिए डाला है एक फैक्टरिंग का क्वेश्चन जो मैंने क्लास में भी कराया था, तो तुम्हें वो लास्ट स्लाइड में दिखेगा, उसको तुम्हें जरूर ट्राई करना है, उससे फैक्टरिंग कवर हो जाएगी। फैक्टरिंग में कोई कॉन्सेप्ट तुम्हें ध्यान नहीं रखना, क्वेश्चन जैसा जैसा बोलता जाए वैसा वैसा करते जाओ कि अगर फैक्टर आएगा इतना अमाउंट तुम्हें दे देगा, इतने चार्जेस लेगा, इतनी फीस लेगा, ये अपने आप बताएगा वो, तुम्हें कुछ इसमें अज्यूम नहीं करना, वो जैसा बताते जाए वैसा करते जाओ। लास्ट टॉपिक आता है कैश बजट। एग्जामिनर की इच्छा होती है तो इसमें से बीस नंबर भी डाल देता है, और वैसे ये आपको दो नंबर में तो मिलता ही मिलता है। तो कैश बजट बनाने के तीन तरीके आपके सिलेबस में आते हैं। एक, रिसीट और पेमेंट को कंसिडर करके बनाना, दूसरा बैलेंस शीट से बनाना, और तीसरा Working Capital रेशियो से बनाना।
कैश फोरकास्ट कैसे निकलेगा भाई रिसीट पेमेंट से? इस फॉर्मेट से। इसमें भी क्वेश्चन जो बोलता जाए करते जाओ, इसका कोई तरीका नहीं है लर्न करने का। यानी जहां से पैसा आएगा उसको प्लस करते जाओ, जहां पैसा जाना है उसको माइनस करते जाओ। इसमें फिर ओपनिंग बैलेंस को ऐड करो, this should be your closing balance. पहले महीने का closing balance becomes the opening balance of the next month. ये आपका कैश फोरकास्ट बन के आएगा रिसीट्स एंड पेमेंट्स मेथड से। इसका चलो एक क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेते हैं। आपको तीन महीने दे रखे हैं, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। रिसीट्स क्वेश्चन अपने आप देगा, तुम्हें कुछ इसमें अज्यूम नहीं करना। पेमेंट्स ये भी दे रखा है। What is the closing cash balance for December budgeted to be? यानी अगर हम इस एस्टिमेट के हिसाब से चलें तो दिसंबर का आपका क्लोजिंग कैश बैलेंस होगा क्या? करें इसको एक्सेल पे, क्योंकि फटाफट प्लस माइनस करने के लिए एक्सेल चाहिएगी इसमें। करें?
Yes ma'am.
Yes ma'am.
Yes ma'am, हम भी कर लेते हैं साथ साथ।
चलो, तीनों महीनों का हिसाब किताब लगाओगे तब जाके दिसंबर का निकलेगा। चलो, रिसीट्स, क्रेडिट सेल्स के ऊपर क्या पैसा उसी टाइम आ जाता है? नहीं, देखते हैं इसका। लेकिन कैश सेल्स पे तो तभी के तभी आ जाएगा, है ना?
Yes ma'am.
Sorry, hmm, cash sales का पैसा हाथ के हाथ रिसीव करो, टेन थाउजेंड।
Forty five hundred and six thousand.
यहाँ पे क्रेडिट सेल का पैसा कब आएगा मुझे पता नहीं चल पा रहा है। इसका मतलब ये क्रेडिट सेल के पैसे की रिकवरी ही है। लेकिन अगर मैं क्वेश्चन में बोलूं कि एक अक्टूबर की ये क्रेडिट सेल का अमाउंट है, this is received in the next month, following month, तो आप ट्वेंटी थाउजेंड को कब रिसीव करवाएंगे?
नेक्स्ट
यहाँ पे तो यहाँ पे तो ये रिसीट बोल रहे हैं कि क्रेडिट सेल के नाम पे ट्वेंटी थाउजेंड का अमाउंट रिसीव हो गया।
नवंबर में।
बड़ा सीधा सा क्वेश्चन बोला इन्होंने। मैं बोल रही हूँ ये अमाउंट इन्होंने क्रेडिट सेल का दिया है, रिसीव्ड नहीं दिया। एंड I tell you कि जो अक्टूबर की सेल है वो वन मंथ फॉलोइंग में रिसीव होती है, तो ट्वेंटी थाउजेंड कब रिसीव होंगे?
नवंबर में।
नवंबर।
नवंबर के इलेवन थाउजेंड कब रिसीव होंगे?
दिसंबर में।
दिसंबर में। ठीक है, लेकिन यहाँ तो इन्होंने बहुत इजी कर दिया, रिसीट ही बोल दी कि क्रेडिट सेल का हमने बीस हजार रिसीव किया है, डायरेक्ट बीस हजार ले लो, फिर फिर ग्यारह ले लो एंड फोर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड ले लो। तो मेरे पास रिसीट्स का तो और कोई सोर्स दिख नहीं रहा, लेट्स टेक दीज। बहुत ही इजी क्वेश्चन कर दिया।
मैम वैसे सेक्शन ए का है ये।
मैम ये हमें
हम्म,
मैम क्रेडिट का हमें पता कैसे चला है?
प्लस माइनस वाली आ गई यहाँ पे एक्सेल पे।
अच्छा रिसीट लिख
अच्छा, ये भी हो सकता है fifty percent of the credit sale is received in the following month and remaining fifty percent is received in the following second month. तो क्या करोगे, ट्वेंटी थाउजेंड की रिकवरी कैसे करोगे?
टेन अक्टूबर में और टेन नवंबर में, प्लस नवंबर में भी फिफ्टी परसेंट
टेन नवंबर में।
Fifty percent is received in the following month and remaining fifty percent is received in the second following month.
आएगा नवंबर वाले का। Then
नवंबर
तो दिसंबर में एक, नवंबर में एक, दिसंबर में।
दिसंबर, दिसंबर आधा
एक
दस हजार नवंबर में
नवंबर आधा अक्टूबर।
एक दिसंबर में।
और दस हजार दिसंबर में। ठीक है, यानी क्वेश्चन, हाँ, तो ये क्वेश्चन का तरीका यही होता है, वो अपने आप ही आपको जो बोलते जाएगा करते जाना, ध्यान से पढ़ना वो बोल क्या रहा है, अपना दिमाग मत लगाना इसमें, अपना कुछ नहीं लगाना, बस अपने को जहाँ से पैसा आएगा वो प्लस करना है, जहाँ जाना है वो माइनस करना है, बस।
मैम एग्जाम के में भी क्वेश्चन था ऐसा।
Nothing has to be applied out, out of your mind now. अब आ जाओ खर्चों की तरफ,
मैम ये हमें ट्वेंटी पूरे रिसीव हो रही है कैसे पता चला? ये ऊपर रिसीट लिखे हैं इसलिए।
बस बस इसी से ही पता चला मुझे।
ठीक है, ठीक है।
ठीक है, पेमेंट्स भी मुझे तीन दिख रहे हैं, तो मैं लगा दूँ क्या पेमेंट भी तीनों का टोटल
यस मैम।
है ना, थर्टीन, फोर्टी सिक्स हंड्रेड और थ्री थाउजेंड, तीनों का टोटल ले लेते हैं।
बीस हजार छह सौ।
ठीक है, नेक्स्ट
एट जीरो फोर
अब क्या करें,
माइनस
ये आ जाता है कैश फॉर द ईयर, तीनों में लगा दो। एक आइटम और क्या रह जाता है,
opening closing.
Opening balance. Opening balance दिया हुआ है, दिया हुआ है। ड्यूरिंग द ईयर का कैश और ओपनिंग बैलेंस को ऐड कर देंगे तो नतीजा will be
Closing.
Closing cash balance. This closing will become opening of next month.
Opening for November.
Correct.
तो answer should be twenty four nine fifty plus में
D option.
D. ठीक है, समझ गए? ये सेक्शन सी में आ सकता है पर आता नहीं है because it's very simple, it's just that कि जो इंफॉर्मेशन है उसको डालना होता है, दिमाग लगाने का इसमें कुछ होता ही नहीं है। Okay okay,
Yes ma'am.
आ गया मैम समझ।
आ गया आंसर।
हम्म।
ठीक है, so the answer is D. Next, अब एक कैटेगरी आती है Working Capital ratios से। इससे पहले एक थी बैलेंस शीट वाली। तो बैलेंस शीट वाले में क्या होता है, बैलेंस शीट के सारे आइटम्स आपको दिए हुए होंगे और एक आइटम मिसिंग होगा, वो होगा बैलेंसिंग फिगर यानी कि कैश। यानी कि बैलेंस शीट वाले में मुझे क्या-क्या दिया होगा, मुझे एसेट्स दिए होंगे, सारे एसेट्स दे रखे होंगे, इधर सारी लाइबिलिटीज दे रखी होंगी, इसका टोटल और इसका टोटल मैच होना चाहिए, जो मैच नहीं होगा that will be cash. तीसरी कैटेगरी Working Capital ratios को यूज करके करने वाली। Let's suppose आपको ये पी एंड एल दिया हुआ है, इस पी एंड एल के बेसिस पे आप कैसे Working Capital निकालेंगे, इन्हीं से ही इंफॉर्मेशन ड्रैग करके निकालेंगे। कैसे, ये वाला क्वेश्चन देखो, क्रैग को के नाम से। क्रैग को है sales of 200 million dollars per year, gross margin आपको दे रखा है 40% का, यानी मुझे रेशियोज यूज करने हैं, पी एंड एल के कुछ नंबर्स भी यूज होके। यहाँ पे आते ही मैं जीपी निकाल सकती हूँ,
हाँ मैम, टू हंड्रेड का फोर्टी परसेंट,
ठीक है, 200 का 40%,
फोर्टी यस मैम।
श्योर,
हाँ ma'am, gross profit margin is forty percent, two hundred million का। मैम एट्टी।
ठीक है।
हम्म।
कॉस्ट ऑफ सेल्स भी निकाल लूं,
मैम वन ट्वेंटी मिलियन।
120। अब बोल रहे हैं कि इन्वेंट्री जो है इसके डेज इस फ्लक्चुएशन पे मैक्सिमम डेज इन्वेंट्री रहती है 120 पे, मिनिमम हमारे पास इन्वेंट्री रहती है 90 की। All purchases and sales are made on cash basis and no inventory of raw material or work in progress is carried, यानी ओपनिंग स्टॉक, क्लोजिंग स्टॉक कुछ नहीं है।
Crack को intends to finance permanent current assets with equity and fluctuating current assets with overdraft. यानी जो नॉर्मल तरीके से फाइनेंसिंग होती है ये उसी तरीके से कर रहे हैं। In relation to fixed goods inventory and assuming 360 days a year, how much finance will be needed from the overdraft? यानी वो ये कह रहा है कि जो शॉर्ट टर्म वाला जो है ना, इसके लिए जो ओवरड्राफ्ट चाहिए वो कितना चाहिए बताओ। टोटल आपकी Working Capital की रिक्वायरमेंट कितनी है?
वन ट्वेंटी.
इसमें से Minimum 90 days वाली है।
No.
मैं इसको कहाँ से फाइनेंस करूँगी? लॉन्ग टर्म डेट से। क्वेश्चन खुद ने भी बोला है कि जो परमानेंट है उनको आप इक्विटी से करोगे या लॉन्ग टर्म सोर्सेज से करोगे। मैं इसको कर रही हूँ इक्विटी से, करेक्ट? करेक्ट।
Okay. Hmm.
120 days में से 90 डेज की रिक्वायरमेंट मैंने इक्विटी से कर दी, यानी ओवरड्राफ्ट से मैं कितने दिन की डिमांड को सेटिस्फाई करने वाली हूँ? 30 डेज।
Thirty days.
तो 30 डेज के बराबर का अमाउंट कैलकुलेट कर लो।
Okay.
120 में से 30, 360 डेज लेना है। This is the requirement जो आप ओवरड्राफ्ट से सेटिस्फाई करेंगे। है कितनी ये? 6 टू 20,
टेन।
10, 3, अच्छा 6 नहीं
हाँ।
And ten.
आएगा, 10 आएगा। तो 10 मिलियन डॉलर आप किससे उठाएँगे? ओवरड्राफ्ट से। वापस से सुनो ये क्या हुआ। मैंने सबसे पहले तो कॉस्ट ऑफ सेल्स निकाली कि टोटल इसमें ओपनिंग स्टॉक क्लोजिंग स्टॉक कुछ है नहीं, जो भी है वो इन्वेंट्री है। 120 मिलियन की इन्वेंट्री लगनी है या फिर कोई और डायरेक्ट खर्चा लगना है जो मेरी Working Capital रिक्वायरमेंट है टोटल। क्वेश्चन ने बोला मैक्सिमम आपको 120 डेज के बराबर की इन्वेंट्री चाहिए होती है, बेयर मिनिमम आप 90 की रखते हो, तो 90 वाली को तो इक्विटी से फाइनेंस कराएँगे, ओवरड्राफ्ट से किसको फाइनेंस कराएँगे? बची हुई को। बची हुई मतलब 30 को। तो मैंने 120 के हिसाब से 30 के हिसाब का एक पे एक बैलेंस निकाला, इसका इन करेंगे और इसको फाइनेंस किससे कराएँगे? ओवरड्राफ्ट से। समझे? ये अपने आप में गाइस मैं गायब हो रही हूँ क्या?
नहीं मैम, आप ठीक है, बीच में से अटके थे बस।
वापस आ गए मैम।
ओके, सुन लिया था मैंने क्या बोला कि 120 तो आपकी टोटल रिक्वायरमेंट है, इसमें से 90 के लिए आप इक्विटी यूज करते हैं।
हाँ।
तो इक्विटी यूज करने का मतलब क्या हो गया? परमानेंट कैपिटल। बाकी बची हुई के लिए आप ओवरड्राफ्ट यूज करेंगे। ठीक है, समझे? तो बची हुई मतलब 30 के लिए, तो 120 के बेसिस पे 30 का बैलेंस निकाल लो।
हम्म, गॉट it ma'am. हम्म।
Okay,
Yes ma'am.
चलो अच्छा क्वेश्चन है, इसको इंपॉर्टेंट मार्क करना और ये तुम्हें करना भी है। आज के सेशन के बाद में अब आप ये वाले क्वेश्चंस ट्राई करेंगे हाथ के हाथ, मतलब कि आज ही। अगर इनका तुम स्टेटस देखोगे तो ये एक मॉक टेस्ट के बराबर सेटिंग है। कैसे? दो तो सेक्शन बी के क्वेश्चंस हैं, तीन सेक्शन सी के हैं, तो बी में तीन होते हैं ना, मैंने यहाँ तीन डाल दिए। ये आपके three three six seven seven questions हैं। That means maximum three hours का काम है ये, इससे ज्यादा आपको इस पे नहीं लगाने। समझ गए?
Yes ma'am, समझ
Yes ma'am.
ठीक है, तो Working Capital के आपके सारे के सारे टॉपिक्स कवर हो जाते हैं। राखी, ये वाला भी प्लीज पोस्ट कर दो,
मैम भेज दूँगी।
ठीक है? ये
मैम ये पुरानी
मैम
वाली
बुक के अकॉर्डिंग है ना, ट्वेंटी ट्वेंटी वन वाली?
हाँ, ये ट्वेंटी थ्री वाली
ट्वेंटी नई वाली के अकॉर्डिंग है।
नई वाली के अंदर जो, अ, ट्वेंटी थ्री जून तक की थी,
ठीक है।
मेजोरिटी के पास वही वाली बुक है यार, मेरे नए वाली भी बच्चों के पास है नहीं ज्यादा।
मतलब पुरानी वाली है ना ये?
ये जून ट्वेंटी थ्री वाली तक की बुक,
हाँ ठीक है ठीक है।
ठीक है, उस वाली से करना। और इसको याद करना है, कल वाला जो तुम्हारा सेशन होगा उस वाले सेशन के लिए थोड़े से ही फॉर्मूले हैं, बस वो रिवाइज करके आने हैं, वो भेज दूँगी इवनिंग तक। ओके,
कल मैम कॉस्ट ऑफ कैपिटल है ना?
यस
ओके, इजी लगा।
मैम जो सेक्शन सी के टेस्ट आप वो ओपन कर दोगे उसको मुझे फिर से अटेम्प्ट करना है।
कर रही हूँ, सारे कर दूँगी। एक बार एफआर की क्लास से फ्री होके then I upload open all the questions और उनके सॉल्यूशंस भी अपलोड कर दूँगी।
यस मैम,
ठीक है,
मैम एक चीज बोलूं?
थैंक यू।
हम्म,
मैम रिस्क मैनेजमेंट में ना थोड़ा थोड़ा डाउट आ रहा है, उसका क्या करें?
अभी मैं रिवीजन कराती हूँ, उसके बाद में अगर जरूरत पड़ेगी तो अपन नेक्स्ट वाले संडे को एक क्लास रख लेंगे, दो तीन तारीख वाले संडे को,
हाँ मैम। हाँ प्लीज मैम, थोड़ा सा।
ठीक है, वो रख लेंगे। कोई इतना वो इतनी फंसी वाली बात नहीं है, पर अभी तो रिवीजन के हिसाब से ना कंप्लीट करते चलो कि मेरा ये क्लोज हो गया, ये क्लोज हो गया, ये क्लोज हो गया, इनको क्लोज करते चलो, वरना ये कभी एंड ही नहीं होंगे।
ठीक, ठीक है मैम, ओके।
ठीक है, चलिए जी, see you all tomorrow and tomorrow's time I will communicate. Okay,
ठीक है मैम।
ठीक है, चलो जी, हाँ जी,
मैम
बाय।
हाँ जी।
मैम जो सेक्शन सी के क्वेश्चन है और उनका जो थ्योरी पार्ट है उसका कैसे करें? कैलकुलेशन वाला तो आपने कह दिया हम कर लेते हैं, उसका थ्योरी पार्ट कैसे करें?
थ्योरी वाले पार्ट को सिर्फ एक बार रीड करो इस एग्जामिनर के सॉल्यूशन से, ठीक है, हाँ, खत्म करते जाओ, वरना उसमें कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ रहता जाएगा।
मतलब उसे साथ साथ निपटाते जाए।
फिर अगर उसका पूरा कंटेंट समझ में नहीं आएगा, फिफ्टी परसेंट तो दिमाग में घुसेगा, कुछ ना से तो यही ठीक है।
Okay ma'am.
ठीक है, चलो जी, so we'll catch up tomorrow.
Yes bye ma'am, thank You.
Bye bye everyone, bye.
Bye ma'am.
Bye ma'am.